जी मेरी बहन।
स्वामी जी, बहुत से ऐसे तरीके हैं जिससे घर के अंदर की हवा साफ रखी जा सकती है, इसके बारे में भी जरा आप बता दीजिए।
तो घर में एक तो ये नीम, हल्दी, अदरक, शतावर, aloevera, गिलोय, तुलसी, ये आजकल मच्छरों से बचने के लिए मैंने कई बार बताया, डेंगू वाला मच्छर अभी वो अक्टूबर नवंबर तक जिंदा रहने लगा, पहले मर जाता था, अब उसने भी अपनी इम्यूनिटी बढ़ा ली है। तो उसके लिए लेमन ग्रास, तुलसी और मरुआ दोनों ही अच्छे हैं। तुलसी हिंदू, मरुआ मुसलमान ज़्यादा लगाते, बताओ इन पेड़ पौधों में भी हिंदू मुसलमान कर दिया। <laughs> ये मामला ठीक नहीं है। तो ये जो पेड़ पौधे हैं ना, ये घर की नेगेटिव एनर्जी को, मैंने देखा साउथ में लोग घरों के ऊपर, जैसे यहाँ तो जूता लगाते हैं, उत्तर भारत में पता नहीं क्या राम मर गया, मारा गया, क्या मती मारी गई। देखो जूता टांग देंगे, कुलड़ी को काला पीला करके भूत सा चित्र बना के उसको टांगते हैं। साउथ में मैंने देखा aloevera टांगते हैं। हाँ, तो मैंने कहा भाई ये क्यों टांगते हो? बोले इससे नेगेटिव एनर्जी दूर होती है। अरे टांगो मतलब इसको घर में लगा लो। तो ये पेड़ पौधे लगाने से घर की सारी नेगेटिव एनर्जी पॉजिटिव एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, Pollution भी दूर हो जाता है। एयर फ्रेशनर के नाम पर क्या क्या घरों में और दुर्गंध फैलाते रहते हैं। और एयर को क्लीन करने के लिए क्या लगाते हैं आजकल?
Air purifier.
Air purifier. तो एयर प्यूरीफायर की जगह पेड़ पौधे अपने घर में अपने कुछ तो अंदर भी लग जाते हैं, ये जो गिलोय है ना ये अंदर भी लग जाती है। और बांस भी लोग लगाते हैं, लेकिन बांस को अपशकुन माना जाता है। पहले घरों में बांस मात्र जो है अर्थी के लिए आता था, आजकल तो लोगों ने दो चीज़ें बहुत की, एक तो बांस लगाया, ये वहाँ से आया चाइना से, और एक मनी प्लांट बहुत लगाया। जिसने मनी प्लांट लगाया वो ही सारे एनपीओ हो गए, दरिद्र हो गए। तब से लोगों ने ये मनी प्लांट लगाने बंद किए। तो ये
अच्छा स्वामी जी देखिए, ये जो प्रदूषण की आपदा है,
मनी प्लांट की जगह ये गिलोय प्लांट लगा लो।
ये जो प्रदूषण की आपदा है स्वामी जी, इसमें भी बहुत सारे लोग अवसर ढूंढ रहे होंगे। मुझे लग रहा है आने वाले वक्त में कारोबारी जो है बड़े बड़े, वो दिल्ली एनसीआर में अगर आपको एयर कैफे दिखाई दे तो बहुत हैरान होने वाली बात नहीं होगी। आइए यहाँ पर 5000 रुपये घंटे में एक घंटा साफ हवा लेके जाइए। कुछ हाँ,
ये आइडिया भी दे रहे हैं आप लोगों को।
स्टार्टअप का।
एक आइडिया भी दे दिया मैंने एयर कैफे का।
एयर कैफे, एयर कैफे
स्वामी जी अच्छा जरा आप ये बताइए कि प्राणायाम।
वहाँ है, ये वहाँ पर है, जापान में और चाइना में कई जगह।